Welcome to OnlyIAS। आज है 20 जून 2020। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का Current Affairs MCQ और देखते हैं अपना पहला क्वेश्चन। यहाँ पर पहले क्वेश्चन में आपको तीन ज्योग्राफिकल इंडिकेशंस और उनके स्टेट्स का पेयर दिया गया है। बताइए कौन सा सही है कौन सा गलत है। पहला है सोहराई खोवर पेंटिंग उत्तर प्रदेश, दूसरा तेलिया रुमाल तेलंगाना और तीसरा अरुम्बवूर वुड कार्विंग तमिलनाडु। तो बताइए कौन सा सही है कौन सा गलत है। आपने अपना जवाब सोच लिया तो चलिए हम बात कर सकते हैं। देखिए आप यहाँ पर अगर बिल्कुल कुछ भी ना पता हो तो आप एक गेस लगा सकते हैं। गेस इस कुछ इस प्रकार से हो सकता है कि जो तेलिया रुमाल है इसमें तेलिया वर्ड तेलंगाना से मिलता जुलता लग रहा है, तो आप एक गेस लगा सकते हैं कि हो सकता है तेलंगाना हो, सही भी हो सकता है गलत भी हो सकता है, लेकिन इस तरीके के अनयूजुअल गेस भी कई बार सही निकलते हैं, तो आप इसे सही मैच मान सकते हैं। अरुम्बवूर, यहाँ पर इस वर्ड को अगर आप समझिए तो इस तरीके का गेस भी लगाया जाता है कई बार कि इससे ये तो समझ में आ रहा है कि कोई नॉर्थ इंडियन वर्ड नहीं है। अरुम्बवूर ये जो वर्ड है ये या तो साउथ इंडियन वर्ड होगा या फिर ये नॉर्थ ईस्टर्न वर्ड हो सकता है। तो अगर यहाँ पर मुझे चॉइस में एक साउथ इंडियन स्टेट मिला है तमिलनाडु, तो मैं एक गेस लगाकर इसे सही मान सकता हूँ। सोहराई खोवर पेंटिंग के बारे में तो आपको जानना पड़ेगा कि ये उत्तर प्रदेश का है या फिर नहीं है। तो सही जवाब यही है कि ये दोनों तो करेक्ट हैं, लेकिन ये इनकरेक्ट है क्योंकि जो सोहराई खोवर पेंटिंग है वो उत्तर प्रदेश में नहीं बल्कि झारखंड में इस्तेमाल की जाती है। तो सही जवाब आपको मिलेगा C, only two and three are correct. इस प्रकार के अनयूजुअल गेस भी आप लगा सकते हैं। न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि अभी हाल ही में झारखंड का सोहराई खोवर पेंटिंग, तेलंगाना का तेलिया रुमाल और थंजाउर का नेट्टी वर्क और अरुम्बवूर का जो वुड कार्विंग है उसे जीआई टैग दिया गया, जिसके बाद इनको एक ज्योग्राफिकल आइडेंटिटी मिल गई है। सोहराई खोवर पेंटिंग के बारे में बात करें तो एक ट्रेडिशनल और रिचुअलिस्टिक मुराल आर्ट है, जहां पर पहले दीवार पे एक पेस्ट तैयार करके बनाया जाता है, उसके बाद उस पर पेंटिंग की जाती है। वहाँ की जो लोकल ट्राइबल वुमेन है वो लोकल हार्वेस्ट या फिर मैरिज सीजन में लोकल सेरेमनी में इस पेंटिंग को इस्तेमाल करते हैं, लगाते हैं, जहाँ पर lines, dots, animal figure, plants का इस्तेमाल किया जाता है। तेलिया रुमाल हैंडलूम जो है वो एक इंट्रिकेट हैंडमेड वर्क होता है, कॉटन लूम का हाथ से बनाया जाता है इस रुमाल को और वेजिटेबल डाइज का इस्तेमाल किया जाता है। हाथ से बनाना ही इसकी यूनिकनेस है। हिस्टोरिकली इसे जो निजाम की डायनेस्टी हुआ करती थी हैदराबाद में, तो वहाँ के नोबल्स इसका इस्तेमाल करते थे और इसे Persian Gulf, Middle East, East Africa, Singapore, Burma में एक्सपोर्ट भी किया जाता था। अरुम्बवूर वुड कार्विंग की बात करें तो इसे जो पेराम्बलूर के आर्टिशंस हैं तमिलनाडु में, वो इसे कार्व करके बनाते हैं। यहाँ पर अच्छी बात यह होती है या यूनिकनेस ये है कि इसमें केवल सिंगल ब्लॉक ऑफ वुड का इस्तेमाल किया जाता है, मतलब लकड़ियों को जोड़ा नहीं जाता, एक ही ब्लॉक को इस्तेमाल करके इसे बनाया जाता है। अगला क्वेश्चन चैंपियंस पोर्टल के बारे में है, हाल ही में न्यूज़ में देखा गया। स्टेटमेंट कंसीडर करिए। पहला स्टेटमेंट ये है कि ये technology driven control room cum management information system है। दूसरा स्टेटमेंट ये है कि ये कस्टमर्स को हेल्प करेगा कि वो अपनी कंप्लेन रजिस्टर कर सकते हैं और विद इन सिक्सटी डेज उनकी जो प्रॉब्लम है उसको रिड्रेस कर दिया जाएगा। तो बताइए कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है कौन सा इनकरेक्ट है।
अगर आपने सही जवाब सोच लिया तो बात करते हैं। देखिए, ये तो स्टेटमेंट करेक्ट लग रहा है, मतलब इस तरीके के प्रश्न यूजुअली जनरल स्टेटमेंट गलत नहीं होते कि टेक्नोलॉजी ड्रिवन है, कंट्रोल रूम का मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम है, इसमें ऐसा कुछ गलत लग नहीं रहा है, तो ये तो सही निकल जाएगा, आप नॉर्मल गेस भी लगा सकते हैं। आपको जो ट्रैप मिलेगा वो यहाँ पे मिलेगा। देखने में ये स्टेटमेंट भी गलत नहीं लग रहा है, लग रहा है ये सही है कि मतलब इस पोर्टल पे वो कोई अपनी प्रॉब्लम रख देंगे और सात दिन के भीतर उसको एड्रेस कर दिया जाएगा। बट ये तो ट्रैप में लेने के लिए रखा गया है, ये गलत है। इसमें ऐसा कोई टाइम सिस्टम नहीं है कि सात दिन के अंदर उनकी जो प्रॉब्लम है उसको रिड्रेस किया जाएगा। एक्चुअली में उनकी प्रॉब्लम को रिड्रेस किया जाएगा इसमें, लेकिन उसका ऑब्जेक्टिव है, उसका ऑब्जेक्टिव ये है कि एमएसएमईज को नेशनल लेवल पे, इंपॉर्टेंट लेवल पे पहुंचाया जाए और उन्हें ग्लोबल रीच भी दी जाए। उसके लिए उन्हें जो भी प्रॉब्लम आती है उसे इस चैंपियंस पोर्टल के तहत सॉल्व किया जाएगा। लेकिन ये जो 60 डे दिया गया है ये एक ट्रैप है, ये गलत निकलेगा। तो only one will be the correct answer. और यहाँ पर देखिए जो चैंपियन का फुल फॉर्म है that is, यहाँ पर दिया गया है creation and harmonious application of modern processes for increasing the output of national. तो देखते हैं अगला क्वेश्चन जो कि मालाबार फ्लाइंग फ्रॉग के बारे में है। ये हाल ही में न्यूज़ में देखा गया। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है इसकी स्लेंडर बॉडी होती है, वेब्ड फीट होता है और ये वेस्टर्न घाट के रेन फॉरेस्ट का एंडेमिक है, मतलब सिर्फ वहीं पर पाया जाता है। स्लेंडर बॉडी पतली बॉडी होती है, वेब्ड फीट होता है, मतलब जालीदार पैर होते हैं। दूसरा स्टेटमेंट ये है कि इसका जो आईयूसीएन का कंजर्वेशन स्टेटस है वो लीस्ट कंसर्न्ड है। तो बताइए कौन सा सही है कौन सा गलत है। यहाँ पे आप ये पहला वाला स्टेटमेंट तो आसानी से गेस कर सकते हैं। अगर कोई फ्रॉग फ्लाई कर रहा है, उड़ रहा है, तो उसे एक पतली बॉडी तो चाहिए होगी। अगर इसके वेब्ड फीट होंगे तो उसे उड़ने में आसानी होगी। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। यहाँ पे ये जानकारी ज़रूरी होगी कि एंडेमिक है कि नहीं है। तो हाँ, ये एंडेमिक है, ये भी सही है। और यहाँ पर आपको थोड़ा कॉन्फ्लिक्टिंग दिखेगा कि ये केवल वेस्टर्न घाट में एंडेमिक है, तो हो सकता है इसकी संख्या कम हो, ये लीस्ट कंसर्न ना हो, लेकिन ऐसा नहीं है। वो पाए जाते हैं वहीं पर, बट उनकी संख्या है पर्याप्त। That's why ये आईयूसीएन कंजर्वेशन स्टेटस में लीस्ट कंसर्न ही है। तो दो के दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर आपको करेक्ट मिलेंगे। न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि अभी हाल ही में इन्हें केरला के पुलाड में स्पॉट किया गया, इसीलिए ये न्यूज़ में आया। इन्हें ग्लाइडिंग फ्रॉग भी कहा जाता है। ये वेस्टर्न घाट के रेन फॉरेस्ट में पाए जाते हैं और इनके पास एक कॉमोफ्लेज्ड जो फीचर होता है वो भी होता है, जैसे ये गिरगिट की तरह रंग बदल सकते हैं, वो जिस एटमॉस्फेयर में होते हैं उसी की तरह अपना जो कलर है वो चेंज कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन कोरल रीफ्स के बारे में है। कोरल्स एक कार्बोनेट एक्सोस्केलेटन सिक्रीट करते हैं जो उन्हें प्रोटेक्ट करता है और सपोर्ट करता है। दूसरा, ज़्यादातर जो रीफ्स होती हैं वो warm, swallow, shallow, clear, sunny और एजिटेटेड वाटर में मिलती हैं। तो बताइए कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, कौन सा इनकरेक्ट है। कोरल रीफ्स के बारे में आपने थोड़ा बहुत पढ़ा होगा तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। गेस लगाइए कौन सा सही है कौन सा गलत है। अगर आपने अपना आंसर चूज कर लिया है तो मैं बता देता हूं कि दो के दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट हैं। यहाँ पर देखिए, जो कोरल्स होते हैं वो एक प्रकार के जीव होते हैं जिनको प्रोटेक्ट करने के लिए उनके ऊपर कैल्शियम कार्बोनेट की एक कवच होता है, जो जैसे कछुओं के पास होता है वैसे उनके पास भी होता है, वो उनको प्रोटेक्ट करता है। तो ये स्टेटमेंट तो करेक्ट हो जाएगा। उनके ऊपर जो आपको कलर देखने को मिलता है वो एल्गी की वजह से होता है। वो एल्गी उनके ऊपर होती है जो उनको कलर देती है, और जो एल्गी होती है वो फूड तैयार करती है। तो जो कोरल्स होते हैं वो एल्गीज को बेस देते हैं और एल्गीज उन्हें खाना देती हैं। तो दोनों के बीच में एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होती है। चूंकि एल्गीज खाना तैयार करती हैं तो उन्हें रोशनी चाहिए, वो रोशनी उन्हें शैलो और क्लियर सनी वाटर में ही मिलेगा। कंपैरेटिवली वार्म एटमॉस्फेयर चाहिए, अगर बहुत ठंडा होगा तो ये एल्गीज मर जाएंगे, तो रीफ जो कोरल होगा वो भी मर जाएगा, ठीक है। तो ये दो के दोनों स्टेटमेंट आपको यहाँ पर सही मिलेंगे। अब जो कोरल रीफ तैयार होती है उसमें होता यह है कि जब वो कोरल मर जाता है तो उसका जो स्केल्टन होता है वो वहीं पर रह जाता है, ये मूव नहीं करते, एक जगह पर रहते हैं, तो वो एक बेस बन जाता है नए कोरल के लिए। तो ऐसे जब बार बार कोरल्स आते रहते हैं तो हज़ारों सालों में एक आपको चट्टानी आकृति दिखने लगती है, उसे ही रीफ कहा जाता है, ठीक है। न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि एक स्टडी के मुताबिक जो दो साइक्लोन्स इंडिया में आए, साइक्लोन अम्फान और निशाग्र, उनकी वजह से जो सी वाटर टेम्परेचर था वो कंपैरेटिवली लो रहा, जिसकी वजह से गर्मियों में जब टेम्परेचर बढ़ने से कोरल्स मरने लगते हैं वो नहीं हुआ, ठीक है। गल्फ ऑफ मन्नार में लगभग 21 आइलैंड्स है जहाँ पर काफ़ी बड़ी मात्रा में कोरल्स मिलते हैं और ह्यूमन या क्लाइमेट चेंज की वजह से, एक्टिविटीज़ की वजह से काफ़ी उन्हें नुकसान भी होता है। कोरल रीफ एक अंडर वाटर इकोसिस्टम होता है जो कि रीफ बिल्डिंग, वहाँ पर रीफ बिल्डिंग कोरल्स पाए जाते हैं। इनके ऊपर जो कवच होता है उसे पॉलिप्स कहा जाता है, कोरल पॉलिप कहा जाता है, जो कि कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। इन्हीं से मिलकर रीफ तैयार होती है। बाकी जो दूसरा स्टेटमेंट था वो तो सही था, और इन्हें rain forest of the sea के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। कोरल रीफ्स इंडिया में कहाँ कहाँ पाए जाते हैं वो इस मैप में देखा गया, दिखाया गया है। देखिए ये जो पूरे एरिया स्पॉट किए जा रहे हैं, ये आसपास का जो पूरा इंडिया का एरिया है, यहाँ पर आपको कोरल रीफ्स मिल जाएंगे। अगला क्वेश्चन ग्लोबल न्यूट्रिशन रिपोर्ट 2020 के बारे में है। पूछा गया है कौन इसे रिलीज करता है? W H O, International Food Policy Research Institute, Food and Agriculture Organisation, Nutrition International. बताइए जवाब क्या है? आपने जवाब सोच लिया है तो मैं बताता हूँ। कंफ्यूजन हो सकती है, न्यूट्रिशन की बात है तो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन भी हो सकता है, न्यूट्रिशन इंटरनेशनल भी हो सकता है। ऑप्शंस इसीलिए ऐसे बनाए गए हैं ताकि आप कंफ्यूज हो जाएं। लेकिन ये जो सही जवाब है इसका आपको डब्ल्यू एच ओ ही मिलेगा, क्योंकि न्यूट्रिशन वगैरह को लेकर ज़्यादा कंसर्न डब्ल्यू एच ओ का रहता है। डब्ल्यू एच ओ ने इस रिपोर्ट को तैयार किया। इंडिया में highest rate of inequality malnutrition में पाई गई है। बहुत ज़्यादा लोग माल न्यूट्रिशन का शिकार, शिकार होते हैं। 2014 में फॉर द फर्स्ट टाइम इस रिपोर्ट को पब्लिश किया गया था और ये ग्लोबली रीजनली अपना जो सिस्टम है उसको या फिर जो भी सिचुएशन है उसको पोर्ट्रे करता है। मल्टी स्टेक होल्डर इनिशिएटिव है, ठीक है, कई सारे स्टेक होल्डर्स इसमें इन्वॉल्व होते हैं। अगला question regional maritime information fusion centre को लेकर है। इस स्टेटमेंट को बताइए। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि ये डिज़ाइन किया गया है मैरीटाइम डोमेन में अवेयरनेस को डीपन करने के लिए, मैरीटाइम एक्टिविटीज़ को मॉनिटर करने के लिए और जो इन्फॉर्मेशन है उसे प्रमोट करके, शेयर करके और इन्फॉर्मेशन एक्सचेंज के लिए। दूसरा स्टेटमेंट ये है कि ये इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के एजिस में वर्क करता है। सही जवाब आपने सोच लिया होगा, तब मैं बता रहा हूँ। जो पहला स्टेटमेंट है हम उसके बारे में बात कर रहे हैं। फ्यूजन का मतलब क्या होता है? जब कई सारी जगहों से कोई चीज़ एक जगह पे इकट्ठा हो, एकत्रीकरण, उसे फ्यूजन कहा जाता है। और ये इन्फॉर्मेशन फ्यूजन है, मतलब इन्फॉर्मेशन एक जगह पे आएगी तो मैरीटाइम डोमेन में अवेयरनेस डीपन होगी कि नहीं होगी, मैरीटाइम एक्टिविटीज़ को ज़्यादा अच्छे से मॉनिटर कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। तो आराम से आप समझ सकते हो कि ये वाला तो सही है, ये गलत है, और ये आप बहुत आसानी से पता कर सकते हो। यहाँ पे है regional maritime information fusion centre, regional, ये वर्ड इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे क्या है, इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन, इंटरनेशनल ये बॉडी है, ये ग्लोबल लेवल पे वर्क करती है, तो किसी रीजनल इनिशिएटिव में इसका क्या काम है? अगर ये regional maritime information fusion centre है तो इसमें कोई रीजनल बॉडी वर्क कर रही होगी, तो ये स्टेटमेंट आप आसानी से पता कर सकते हो कि गलत है, आईएमओ तो नहीं होगा, कोई रीजनल बॉडी होगी। तो जो पहला स्टेटमेंट है वो तो सही है, लेकिन जो दूसरा स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट है। इनकरेक्ट इसलिए है कि ये इंडियन ओशन कमीशन के अंडर में होता है, जो कि मेडागास्कर बेस्ड है। जो आईओसी है उसे 1982 में बनाया गया था और इसका जो इंस्टीट्यूशनल सेटअप था वो 1984 में तैयार हुआ। इसके जो मेंबर स्टेट हैं वो हैं Comoros, Madagascar, Mauritius, Reunion Island, जो कि फ्रांस का एक ओवरसीज रीजन है, और सिशलीज। इंडिया नहीं है इसका मेंबर स्टेट। ऑब्जर्वर स्टेट्स कौन है, उसमें इंडिया है। ऑब्जर्वर स्टेट्स में चाइना, माल्टा, यूरोपियन यूनियन और जो international organisation of La Francophonie है वो, और अभी इंडिया भी इसका जो ऑब्जर्वर स्टेट्स है वो है। सेक्रेटेरिएट मॉरिशस में ही है। डिप्लोमेटिक, इकोनॉमिक, कमर्शियल कोऑपरेशन ये स्टैब्लिश करते हैं। अगला क्वेश्चन ओमियोबियासिस के बारे में है। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि एक पैरासाइटिक इन्फेक्शन है जो कि कोलोन में पाया जाता है और ये इन्फेक्शन अमीबा एंटामोइबा हिस्टोलिटिका की वजह से होता है। कोलोन ह्यूमन ऑर्गन का एक पार्ट है जो कि पाचन तंत्र के अंतिम भाग में होता है, जहां पर ह्यूमन एक्सक्रेटा इकट्ठा होता है। दूसरा स्टेटमेंट ये बोलता है कि जो प्रोटोजोअन्स होते हैं उन्हें जब वो इन्फेक्शन होता है तो वो हाई कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ऑक्सीजन में सर्वाइव नहीं कर पाते। तो बताइए कौन सा स्टेटमेंट सही है, कौन सा गलत। अब ये देखिए, जानकारी होनी चाहिए आपको कि ये कोलन में इन्फेक्शन होता है कि नहीं होता है, तो ये स्टेटमेंट सही है। कोलन के इन्फेक्शन को ही इस बीमारी के नाम से जाना जाता है, ओमोबियासिस के। और प्रोटोजोन के बारे में ये बात सही है कि अगर ज़्यादा मात्रा में ऑक्सीजन इकट्ठा हो जाए तो ये जो प्रोटोजोन्स होते हैं ये सर्वाइव नहीं कर पाते, तो उन्हें नुकसान होने लगता है। तो जब भी ये बॉडी में इन्फेक्शन होता है तो बॉडी इनको काउंटर करने के लिए बहुत बड़ी मात्रा में ऑक्सीजन इकट्ठा करती है ताकि ये सर्वाइव ना कर पाएँ। तो अपने आप को बहुत बड़ी मात्रा में ऑक्सीजन से बचाने के लिए ये एक प्रकार का तत्व निकालता है जिसे सिस्टीन कहा जाता है, ताकि वो ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस से बच सके। तो यहाँ पर आपको दो के दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट मिलेंगे। ये दो के दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर आपको करेक्ट हैं। इसमें दिक्कत लग सकती है कि ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ने से उन्हें नुकसान होता है या फिर वो कम ऑक्सीजन में सर्वाइव नहीं कर पाते, तो नहीं, वो ज़्यादा ऑक्सीजन में सर्वाइव नहीं कर पाते और इसलिए बॉडी उनको मारने के लिए बहुत बड़ी मात्रा में ऑक्सीजन भी इकट्ठा करती है। एक तरीके का पैरासाइटिक इन्फेक्शन होता है जो कि कोलोन में होता है और ये थर्ड लीडिंग कॉज है इंडिया में जो पैरासाइटिक डिसीज ह्यूमंस में होती हैं, उनसे जो मौतें होती हैं उनमें थर्ड लार्जेस्ट जो मौत होती है वो इसी डिसीज से होती है। जो अगला क्वेश्चन है वो इटालियन हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के बारे में है। पूछा गया है कि कौन सी नदी पर यह प्रोजेक्ट लगाया जा रहा है। न्यूज़ में था यमुना, सुबनसिरी, दिबांग, ब्राह्मणी। सही जवाब अगर आपने सोच लिया है तो मैं बता देता हूं कि ये दिबांग नदी पर है। न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि फॉरेस्ट एडवाइजरी कमेटी ने अभी हाल ही में इस पर जो अपना डिसीजन था उसे एक बार फिर से टाल दिया। ये अरुणाचल प्रदेश में एक हाइडल प्रोजेक्ट है, दिबांग नदी पर है जो कि ब्रह्मपुत्रा की ट्रिब्यूटरी है और टाल इसलिए दिया गया क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी को लॉस होने की संभावना है, तो अभी विचार चल ही रहा है। चाइना से पहले अगर हम ऐसा कुछ प्रोजेक्ट तैयार कर लेंगे दिबांग रिवर पर तो हमारा भी क्लेम बन जाएगा कि चाइना अगर कोई प्रोजेक्ट तैयार कर रहा है तो उससे हमें नुकसान होगा, हम क्लेम कर सकते हैं, इसीलिए इस प्रकार का प्रोजेक्ट डेवलप किया जा रहा है। दो क्वेश्चन मैपिंग पर आज हमारे थे। आपसे पूछा गया है कि मुजावे या फिर मुहावे एक ही नाम है एक डेजर्ट का नॉर्थ अमेरिका में, तो ये किन दो डेजर्ट्स के बीच में है? Great Basin desert, Sonoran desert, Sonoran desert, Chihuahuan desert, Great Basin desert, Chihuahuan desert, Great Sandy desert या फिर सोनोरन डेजर्ट। तो अब आप यहाँ पर बताइए कि सही जवाब आपके लिए क्या है। अगर आपने सही जवाब सोच लिया है, मैपिंग का पार्ट आपने कवर किया था, तो ए है करेक्ट आंसर। मुजावे डेजर्ट आपको ग्रेट बेसिन डेजर्ट और सोनरन डेजर्ट के बीच में मिलेगा। मैप में देख लीजिए, यहाँ पे देखिए ये जो ग्रीन कलर में है ये है ग्रेट बेसिन डेजर्ट और ये पिंक कलर में आपको सोनरन डेजर्ट मिल रहा है और बीच में ये जो एरिया है ये है मोहावे डेजर्ट का, तो दोनों के बीच में आपको यहाँ पर ये मिल जाएगा। अब ये मत कहिएगा कि यहाँ पर चिहुआहुआन भी है तो इसके भी तो बीच में ही आया, अगर इसके बीच में आया भी तो जो सबसे क्लोज आंसर होगा वही सही माना जाएगा, ठीक है। तो ये करेक्ट आंसर है, ग्रेट बेसिन और सोनरन के बीच में मोहावे डेजर्ट आता है। वही बातें यहाँ पर आपको मिल जाएंगी कि जो ग्रेट बेसिन डेजर्ट है वो एक टेम्परेट डेजर्ट है जहाँ पर हॉट ड्राई समर और स्नोवी विंटर आपको देखने को मिलेगा, और चिहुआहुआन डेजर्ट जो है वो सेकंड लार्जेस्ट डेजर्ट है पूरे अमेरिका का और नॉर्थ अमेरिका का लार्जेस्ट है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, ये जो बे या गल्फ आपको दिए गए हैं इनको नॉर्थ टू साउथ आप मैच कर दीजिए। Baffin, Gulf of Mexico, Hudson Bay, Gulf of Mexico, Hudson Bay, Baffin Bay, Baffin Bay, Hudson Bay, Gulf of Mexico, Hudson Bay, Baffin Bay, Gulf of Mexico. तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शंस दिए गए हैं, नॉर्थ टू साउथ इन जो एडजॉइनिंग बॉडीज, वाटर बॉडीज हैं आप इनको मैच करिए। अगर आपने मैपिंग को पढ़ के इस जवाब को सही सोच लिया है तो मैं बता देता हूँ, C is the correct answer. Map में आप देख लेंगे, क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए बैफिन बे है, ये हडसन बे है और ये गल्फ ऑफ मैक्सिको है। तो नॉर्थ टू साउथ जो आपको सीक्वेंस मिलेगा यहाँ पर वो यही मिलेगा, Baffin, Hudson and then Gulf of Mexico. Courses available हैं कुछ OnlyIAS पे, अच्छे कोर्सेज हैं, बहुत क्वालिटेटिव वे में आपको यहाँ पे पढ़ाया जा रहा है, तो आप ये कोर्सेज अवेल कर सकते हैं, जहाँ पर पूरा प्रोग्राम है जिसमें आप प्रीलिम्स की और मेंस की तैयारी कर सकते हैं। ऑप्शंस भी अवेलेबल हैं, video dot onlyias dot in पर जाकर आप इन्हें एक्सेस कर सकते हैं। कल के मैपिंग के पार्ट का जो होमवर्क है उसमें आपको साउथ अमेरिका के सारे माउंटेन्स तैयार करने हैं, उनसे प्रश्न पूछा जाएगा। बी रेडी फॉर that और अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलिएगा। Thank you very much.